सब्सक्राइब कीजिए तुषार गुरुजी चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हां दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं हमारी लेटेस्ट महिंद्रा बोलेरो कार की ऑल Accessories. जानेंगे Accessories के बारे में और इसकी जानेंगे इसकी प्राइसिंग के बारे में। तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। स्वागत है आपका तुषार गुरुजी चैनल पे।
दोस्तों जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, आज हमारे पास में है Mahindra Bolero power plus car और इसमें आज हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं सारी Accessories. तो सब में पहले आज हम लोग बात करेंगे फॉग लाइट की। तो यहाँ पर आप देखें, हम लोगों ने यहाँ पर डीआरएल फॉग लाइट यहाँ पर इंस्टॉल किए हैं जो कि वाइट कलर के आपको देखने को मिलेंगे और ये काफ़ी बढ़िया और लेटेस्ट फॉग लाइट है। अभी यहाँ लुक की मैं बात करूँ तो फ्रंट साइड से आप देखिए, दोनों साइड में हम लोगों ने यहाँ पर फॉग लाइट को इंस्टॉल कर दिया है। और यहाँ पर आपको एक नई चीज़ देखने को मिलेंगी कि इसके बीच में आपको एलईडीज़ देखने को मिल रहे हैं फॉग लाइट के अंदर और यहाँ पर आपको ये यू शेप का डीआरएल भी इसमें मिल जाता है। लाइटिंग की बात करें तो यहाँ पर वाइट कलर का आपको लाइट मिलता है इसके अंदर, यहाँ जिसमें बहुत सी एलईडीज़ लगी हुई है और कॉर्नर में इसमें आपको एक छोटा सा डीआरएल भी मिल जाता है। लुक की बात करें तो ये लुक काफ़ी बढ़िया देता है ये डीआरएल फॉग लाइट। और इसमें दो पैटर्न्स होते हैं दोस्तों। यदि आपको सिर्फ डीआरएल जो बाहर साइड का है यू शेप का वो चलाना है तो वो जला के रख सकते हैं डे, डे टाइम में, और आपको दोनों जलाने हैं तो दोनों लाइट भी इसमें आप जला सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है ये, लुक वाइज भी है और इसकी जो आ, लाइट है वो भी काफ़ी बढ़िया है। तो आज हम लोगों ने इस बोलेरो कार के अंदर ये डीआरएल फॉग लाइट को इंस्टॉल किया है। तो यदि आपको अपनी गाड़ी के अंदर कुछ अच्छा डीआरएल फॉग लाइट लगवाना है तो बिल्कुल आप इसे इंस्टॉल करवा सकते हैं। अभी आप यहाँ पर देखें तो दोनों साइड में हम लोगों ने इसे काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पर इंस्टॉल किया है और इसकी जो लाइट की पावर है वो भी काफ़ी बढ़िया है। लुक वाइज भी काफ़ी ये बहुत बढ़िया है। आप इसे अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। इस फॉग लाइट से रिलेटेड प्राइसिंग के रिलेटेड जानकारी मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर की है, आप वहां पर देख सकते हैं। चलिए इसके बाद में हम लोग देखते हैं हमारी कार के लेदर सीट कवर्स। तो हमारी जो कार है उसका जो इंटीरियर है क्रीम कलर में है और जो हमारे सीट कवर्स है वो भी हम लोग यहाँ पर क्रीम कलर के इंस्टॉल करने वाले हैं। तो ये जो लेदर है काफ़ी बढ़िया है और फ्लेक्सिबल भी है और काफ़ी अच्छा है। ये जो लेदर है हम लोगों ने ऑटोफ्यूजन कार Accessories शॉप जो कि भोपाल में है वहाँ से लिया है और ये मैन्युफैक्चरिंग करती है सभी गाड़ी के लेदर्स कवर्स भी। तो अभी हम लोग इस कवर को हमारी बोलेरो कार के अंदर इंस्टॉल करने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा दोस्तों।
फुल इंस्टॉलेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि हम लोगों ने ये किस तरीके से यहाँ पर ये लेदर सीट कवर को इंस्टॉल किया है। यहाँ पर आप देखिए जो हमारा क्रीम कलर का लेदर सीट कवर है वो इस सीटों में काफ़ी बढ़िया तरीके से इंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ पर आप देखिए तो इसका जो लुक है काफ़ी बढ़िया है। ये इंटीरियर से मैचिंग करता हुआ यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो फिटिंग हुई है उसकी प्रॉपर हुई है। बैक साइड के सीट कवर्स मैं आपको बताऊं तो बैक साइड के सीट कवर्स भी काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पर इंस्टॉल हुए हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन है। यदि आपको अपनी गाड़ी का इंटीरियर से मैचिंग करता हुआ एक लेदर सीट कवर लगवाना है तो ये क्रीम कलर का लेदर सीट कवर आप लगवा सकते हैं। इससे हम लोगों ने हाफ डी फिटिंग की है, जिसमें जो हमारी कंपनी के सीट का कवर है उसके जैसा शेप लाने की इसमें हम लोगों ने कोशिश की है। तो अभी ये यहाँ पर देखिए प्रॉपर ये यहाँ पर सीट कवर लग चुका है और काफ़ी बढ़िया भी लग रहा है। चलिए दोस्तों, इस लेदर सीट कवर की प्राइस से रिलेटेड जानकारी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में डिटेल शेयर की है और प्राइस के बारे में भी डिस्क्रिप्शन में मैंने शेयर किया है, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। सारी ऐसे ही जो इस कार के अंदर हम लोग ने लगाई है उसकी सारी प्राइस की डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है। चलिए अब हम लोग देखते हैं हमारे बोलेरो कार के रूफ रेल को। तो यहाँ पर आप देखें जो हमारी गाड़ गाड़ी के रूफ रेल है यहाँ पर इंस्टॉल हो रहे हैं और ये वाइट कलर का रूफ रेल आपको देखने को मिल रहा है, काफ़ी बढ़िया है और ये आपको गाड़ी के बॉडी कलर में मिलता है। बोलेरो कंपनी का ही ये रूफ रेल है और यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको रूफ रेल के ऊपर बोलेरो लिखा हुआ भी मिलता है। ओरिजिनल बोलेरो बोलेरो का ये रूफ रेल है और ये आपको गाड़ी का सेम गाड़ी का जो बॉडी कलर है उसमें आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर देखिए इसमें बोलेरो भी लिखा हुआ है। तो ये रूफ रेल हम लोग हमारे गाड़ी के ऊपर इंस्टॉल कर रहे हैं। काफ़ी बढ़िया रूफ रेल है और इसे इंस्टॉल करने के बाद में जो गाड़ी का जो लुक काफ़ी बढ़िया दिखने लगता है। तो अभी वन साइड का रूफ रेल हम लोगों ने इंस्टॉल किया है, सेकंड साइड का रूफ रेल भी यहाँ पर इंस्टॉल किया। पास से मैं आपको दिखाऊं तो काफ़ी बढ़िया है, डिज़ाइनेबल है और अट्रैक्टिव भी लगता है। गाड़ी बाहर से काफ़ी खूबसूरत लगती है ये रूफ रेल इंस्टॉल होने के बाद में। तो यहाँ पर आप देखिए तो उसको प्रॉपरली हम लोगों ने मेज़र करके और यहाँ पर ये रूफ रेल को इंस्टॉल कर दिया है। अभी मैं आपको दूर से दिखाता हूँ गाड़ी को कि ये दूर से ये रूफ रेल देखने में कैसा लगता है और काफ़ी बढ़िया रूफ रेल है ये। बोलेरो कंपनी का ही है, ब्रांडेड है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी शानदार है। आप दूर से देखिए तो ये रूफ रेल का जो लुक है इंस्टॉल होने के बाद में काफ़ी बढ़िया तरीके से दिख रहा है। तो दोस्तों आज ये बोलेरो पावर प्लस की सारी Accessories हम लोग के इंस्टॉल करने वाले हैं। वीडियो का पूरा देखिएगा। और जैसे कि मैंने आपसे कहा था, ये गाड़ी का लुक बैक साइड से काफ़ी बढ़िया दिखने लगता है जब ये रूफ रेल इंस्टॉल हो जाते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट Accessories के बारे में देखते हैं और वो है हमारी गाड़ी की सब में बेहतरीन Accessories, वो है क्रोम किट। और यहाँ पर आप देखिए ये क्रोम किट इंस्टॉलेशन हम लोग यहाँ पर किया है, जिसमें आपको पूरी गाड़ी के क्रोम सेट मिल जाते हैं, जिसे आप अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। और इसे इंस्टॉल करने के बाद में गाड़ी का लुक काफ़ी शानदार हो जाता है। अभी यहाँ पर हमें देखें तो हमारी जो क्रोम किट है जिसके अंदर आपको सभी ऐसे क्रोम के पार्ट्स मिल जाते हैं। तो सब में पहले हम लोग बात करते हैं हमारी गाड़ी का जो ये बम्पर क्रोम है जिसे हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया है, जिसमें आपको महिंद्रा का लोगो भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और जो इसके अंदर जो ग्रिल बने हुए हैं काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अट्रैक्टिव है। ये इंस्टॉल होने के बाद में गाड़ी काफ़ी शानदार दिखने लगती है। तो इससे हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया और ये आपको किट के अंदर मिल जाता है। जस्ट इसके अलावा हमारे गाड़ी के जो हेडलाइट हैं लेफ़्ट साइड और राइट साइड, उसके ऊपर में भी आपको हेडलाइट क्रोम मिल जाता है, जिसे हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया है। अभी मैं इस बम्पर के ग्रिल को आपको दिखाऊं तो काफ़ी शानदार है और ये धूप में काफ़ी बढ़िया शाइन भी करते हैं। तो ये फ्रंट साइड से गाड़ी में ये बम्पर में हम लोगों ने इसे इंस्टॉल कर दिया है। हेडलाइट की मैं बात करूं तो हेडलाइट क्रोम भी हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया है, जो कि आपको क्रोम सेट के अंदर मिलता है। तो ये हेडलाइट का लुक भी ये क्रोम लगने के बाद में काफ़ी अट्रैक्टिव हो गया है। तो दोनों साइड के हेडलाइट और बम्पर ग्रिल हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए हैं, जो कि आपको क्रोम किट के अंदर मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास में क्रोम किट के अंदर सभी गाड़ी के डोर्स हैंडल के क्रोम भी मिल जाते हैं। बैक साइड के टेल लाइट का क्रोम भी आपको इस सेट के अंदर मिल जाता है। इसके अलावा आपकी डिक्की स्टेपनी का जो कवर है उसके ऊपर में भी जो बोलेरो लिखा हुआ क्रोम है वो भी आपको मिल मिल जाता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, वन बाय वन सभी क्रोम किट के बारे में आपको मैं डिटेलिंग में बताने वाला हूँ। तो जैसे मैंने आपसे कहा था, हमारे जो डोर हैंडल के जो क्रोम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे हम लोगों ने यहाँ पर हैंडल पे इंस्टॉल कर दिया है और ये आपको क्रोम किट के अंदर मिलता है सारी चीज़ें। इसके अलावा हमारे बैक साइड का यहाँ पर ये जो क्रोम है इसे भी हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। और जैसे कि मैंने आपसे कहा था, ये हमारी स्टेपनी कवर है और इसके ऊपर भी आपको जो बोलेरो लिखा हुआ क्रोम है ये मिल जाता है और इसे आप अपनी गाड़ी के पीछे में लगा सकते हो। और लगाने के बाद में आप देखें गाड़ी का जो लुक है स्टेपनी का वो काफ़ी बढ़िया दिखने लगा है। तो ये सारी की सारी क्रोम किट आपको एक बॉक्स के अंदर मिल जाती है और ये जो क्रोम है ये फैल्कॉन कंपनी की मिलती हैं, काफ़ी बढ़िया कंपनी है जो कि सभी कार्स के लिए क्रोम किट अवेलेबल करवाती है मार्केट में। तो फैल्कॉन कंपनी का ये जो क्रोम है काफ़ी बढ़िया है और लॉन्ग टाइम तक आपको ये चलता भी है। बैक साइड में आप देखें तो ये हमारा जो टेल लाइट है उसके ऊपर भी हम लोगों ने क्रोम को लगा दिया है और लगने के बाद में इसका जो लुक है काफ़ी बढ़िया हो गया है। चलिए अब मैं आपको लेफ़्ट साइड की हम बात करें तो ये हमारी बोलेरो पावर प्लस प्लस गाड़ी है एस एल एक्स, और यहाँ पर भी आप देखें तो यहाँ पर भी हम लोगों ने क्रोम को इंस्टॉल कर दिया है। चलिए अभी हम लोगों ने सारे क्रोम किट को देख लिया है। अब आज अब हम लोग देखते हैं हमारे डोर गार्ड को। तो यहाँ पर आप देखिए ब्लैक कलर का ये डोर गार्ड भी हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया है और काफ़ी बढ़िया है ये डोर गार्ड। गाड़ी के डोर्स की सेफ्टी के लिए आप अपनी गाड़ी कार के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं हमारी गाड़ी के रेन वाइज़र को। तो यहाँ पर आपको रेन वाइज़र इंस्टॉल किया हुआ दिख रहा है जो कि बोलेरो इसके अंदर लिखा हुआ है, ब्लैक कलर का है और काफ़ी बढ़िया है। बैक साइड से आपको लुक दिखाऊं इसका तो काफ़ी बेहतरीन लगने लगी है गाड़ी ये रेन वाइज़र लगने के बाद। दोस्तों रेन वाइज़र लगाने का एक और भी मतलब होता है कि जब भी हैवी रेन वगैरह हो तो आप गाड़ी के अंदर जो रेन ड्रॉप्स है वो एंटर नहीं होती है, और यदि आपको हैवी रेन में काफ़ी सफोकेशन होता है तो आप थोड़ा सा आपकी गाड़ी का जो ग्लास है उसे नीचे कर सकते हैं, रेन वाइज़र उसको कवर कर लेता है। तो ये काफ़ी बढ़िया रेन वाइज़र है जो कि हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया है। इसके अलावा हम लोगों ने गाड़ी के अंदर स्पॉइलर को भी इंस्टॉल किया है। यहाँ पर आप देखिए तो इसकी जो फिटिंग हुई है काफ़ी बढ़िया है, साइड से इसको स्क्रू से टाइट किया गया है। यहाँ पर आप देखें तो आपकी गाड़ी के जो बॉडी कलर है उससे ही same as it is matching करता हुआ वाइट कलर का स्पॉइलर हम लोगों ने बैक साइड में लगाया है, जिसमें आपको रेड कलर का इंडिकेटर लाइट भी मिल जाता है। जब भी आप गाड़ी का ब्रेक को प्रेस करेंगी तो ये बैक साइड का जो इंडिकेटर है स्पॉइलर के अंदर वो ऑन हो जाता है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील कवर की। तो यहाँ पर जो हमारा स्टीयरिंग व्हील कवर है इसमें ये फोम वाला सॉफ्ट वाला हम लोगों ने स्टीयरिंग व्हील कवर यहाँ पर इंस्टॉल किया है, ब्लैक कलर का है और काफ़ी बढ़िया है। इसमें काफ़ी बढ़िया ग्रिप आपको देखने को मिल जाती है और लुक वाइज मैं बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया इसका लुक भी है। तो ब्लैक कलर का ये हम लोगों ने यहाँ पर व्हील कवर भी इंस्टॉल कर लिया। चलिए फ्लोर की हम लोग बात करें तो इसमें हार्ड फ्लोर मैटिंग डाली है हम लोगों ने जो कि ग्रीन कलर की है और बोलेरो कार में अधिकतर सभी लोगों को ये पसंद भी आती है। तो ग्रीन कलर की मैटिंग भी हम लोगों ने सारी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दी है और इंस्टॉल होने के बाद में देखिए इसका जो लुक है काफ़ी बढ़िया है। यह मैटिंग काफ़ी अच्छी होती है, इसमें जो कुछ भी डस्ट है आप रिमूव कर सकते हैं, इसको निकाल कर वॉश करके फिर से इसको लगा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया ये मैटिंग है जिसे हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल किया। इसमें यदि आपको ग्रीन कलर पसंद नहीं है तो बहुत सारे कलर्स आपको अवेलेबल होते हैं, जो भी आपको कलर पसंद हो आप इसे मैटिंग को अपनी कार के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं गाड़ी के म्यूज़िक सिस्टम की। तो यहाँ पर आपको Bolero power plus S L X variant के अंदर कंपनी का कैनवुड का आपको स्टीरियो सिस्टम मिल जाता है, जो कि इनबिल्ट आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। यदि आपको कैनवुड के अलावा किसी अदर कंपनी का यूज़ करना हो सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम, तो मार्केट में बहुत सारी कंपनीज़ के सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम आपको मिल जाते हैं। चलिए यहाँ पर हम लोग देखें तो गाड़ी के अंदर आपका जो फ्रंट साइड है, फ्रंट साइड में आपको टू स्पीकर्स लगाने की फैसिलिटी मिल जाती है। तो ये हमारे फ्रंट साइड के टू स्पीकर्स है, जिसमें चार इंच के दो स्पीकर इंस्टॉल होते हैं। और यहाँ पर आप देखिए ये हमारे बैक साइड के स्पीकर हैं, जिसमें आप ये स्पीकर्स को इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रंट टू स्पीकर और बैक साइड में टू स्पीकर, टोटल चार स्पीकर्स आप अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। चलिए बात करते हैं हमारा गाड़ी के जो बैक साइड का बम्पर गार्ड है, उससे भी हम लोगों ने इंस्टॉल किया है। बम्पर गार्ड आपकी गाड़ी को प्रोटेक्ट करके रखता है। यदि कोई भी गाड़ी पीछे से ठोके तो आपकी गाड़ी पे इफेक्ट नहीं पड़ता है, ये गार्ड उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। फ्रंट साइड का बम्पर गार्ड हम लोग ने नहीं लगाया दोस्तों, जो कि गवर्नमेंट ने बैन करके रखा है, इसलिए हम लोग ने बैक साइड का ये बम्पर गार्ड को यहाँ पर इंस्टॉल किया है। लुक वाइज मैं बात करूँ तो इसका लुक काफ़ी बढ़िया है, हैवी क्वालिटी का ये मटेरियल इसमें यूज़ किया गया है। तो दोस्तों ये था आज हमारी महिंद्रा बोलेरो कार की सारी की सारी Accessories. वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों इन सभी कार Accessories के प्राइस से रिलेटेड डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किए हैं, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, सारे रेट मैंने इसमें शेयर कर दिए हैं। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।